Form filling की अपडेट्स आ रही हैं, तो यहां पर किस तरीके से एक नई अपडेट जो है दी है एनटीए ने, इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा आपको कैसे फॉर्म भरना है इसके बारे में भी बात होगी, और साथ-साथ अब बचे हैं आखिरी के दो महीने, तो उस दो महीने में किस तरीके से आपकी फुल प्रूफ प्रिपरेशन होनी चाहिए इसके बारे में भी हम यहां पर इसी वीडियो में बात करेंगे। तो नमस्कार गाइज, आज मैं निशांत कपूर एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने PW UGC NET में। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपके जो एनटीए के चेयरमैन हैं उनका एक मेल आया था या ट्वीट आया था आप कह सकते हैं, जहां पर उन्होंने आपके साथ एक बात साझा की थी कि आपका जो जून का नोटिफिकेशन यानी कि आपका जो एक Form Filling की डेट है वो अगले महीने है ना, मतलब यानी कि अप्रैल, अब अगला महीना आ चुका है तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में देखने को मिल सकती है। तो फर्स्ट वीक का मतलब है कि आप ये देख सकते हैं तकरीबन तकरीबन 6 अप्रैल के आसपास आप इसको देख पाएंगे। जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो उम्मीद है कि आने वाले दो दिन में या तीन दिन में आपकी आपका जो नोटिफिकेशन है वो आपके सामने आ जाए। इसके अलावा बच्चों के मन में कुछ और डाउट्स थे, वो हम डाउट्स कैसे क्लियर करेंगे वो हम आपके सामने लाइव, जी हां बिल्कुल लाइव फॉर्म भरकर जो है डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है, तो उसकी चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। इसके अलावा एक और चीज जो आपको यहां पर पता होनी चाहिए कि जनरल कैटेगरी की जो फॉर्म की फीस है वो है ग्यारह सौ पचास रुपए, ओबीसी की है साढ़े छह सौ और एससी की है तीन सौ पच्चीस। तो जब भी आप फॉर्म को भरेंगे तो इन चीजों को भी ध्यान रखना, अपनी कैटेगरी वहां पर अच्छे तरीके से मेंशन कर लेना। अगर आपकी JRF की एज लिमिट बाकी है, अगर आपकी JRF की एज लिमिट बाकी है तो आप नेट एंड JRF के ऊपर क्लिक करना है ना, नेट एंड JRF के ऊपर एक कॉलम बना होगा, आप इसको क्लिक करना। अगर आपकी JRF की एज निकल चुकी है तो आप सिर्फ नेट यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए टिक करना। और जैसी जैसी दिक्कतें आपको आएंगी वो हर एक चीज हम आपके सामने लाइव, हम आपके सामने बिल्कुल लाइव फॉर्म यहां पर फिल करेंगे, जिसके बाद आपकी सारी की सारी तकलीफें हम दूर करेंगे। अब इसके अलावा आखिरी के दो महीनों में आप किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं उसके बारे में भी यहां पर बात होगी। आखिरी के टू मंथ की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। अब आपको जो है जितनी ज्यादा है ना, जितने ज्यादा आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और जितने ज्यादा आप मॉक टेस्ट लगाएंगे उतना जल्दी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, उतना क्लोज आप अपने रिजल्ट के आ जाएंगे, नंबर वन। इसके अलावा अगर आपको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करनी है क्वेश्चंस की तो आप मेरी क्लासेस देख सकते हैं हर ट्यूसडे और थर्सडे को, है ना, हर ट्यूसडे और थर्सडे को दोपहर को दो बजे और हर सैटरडे और संडे को दोपहर को बारह बजे। यहां से आपको फुल प्रूफ प्रिपरेशन होने वाली है आपकी examination के लिए, तो आप बिल्कुल भी चिंता ना करें। अगर आपकी एज लिमिट बाकी है तो आप JRF NET के साथ फॉर्म को फिल करेंगे, अगर एज निकल चुकी है JRF की तो नेट के साथ फॉर्म को फिल करेंगे, और पीएचडी के बारे में भी जब फॉर्म आएगा उसके बारे में भी सारी की सारी जानकारी आपको दी जाएगी।
दो मंथ की स्ट्रैटेजी के लिए पीवाईक्यू और मॉक टेस्ट ज्यादा से ज्यादा लगाने हैं। और यहां पर मैंने आपको ये फीस के बारे में भी बता दिया है। और अब आपकी जो अपडेट है वो आने वाली है। अब ये वीडियो आप देख रहे होंगे चार या पांच अप्रैल को देख रहे होंगे, है ना, तो आपकी जो है Form Filling जो है स्टार्ट होने वाली है विद इन लाइक और अगले तीन से चार दिन में, है ना, आपकी Form Filling शुरू होने वाली है। तो आप बिल्कुल कमर कस लीजिए, PW UGC NET की टीम आपके साथ है और मुझे उम्मीद है कि आप भी बहुत अच्छे तरीके से आगे के लिए तैयार होंगे। Thank you so very much guys. ऐसी और अपडेट्स के लिए मैं आगे भी मिलता रहूंगा, आपका इसी तरीके से मार्गदर्शन करता रहूंगा। अपना ध्यान रखें और पढ़ाई करते रहें, PW UGC NET के साथ जुड़े रहें। Thank you so much guys.